गुर्माइंट स्कूरेंट्स, कैसे हैं आप सभी? ओके, आज हम आपको आपका जो हपेल्डी एक्जाम होने वाला है, ड्रॉइन का उसकी बारे में दुबारा से बताएंगे First of all, all the best, आप लोगों को एक्जाम की स्टार्टिंग कैसे करनी है? वो मैं आपको बता रही हूं, मैंने आपको बताया भी था सबसे पहले आपको जो आपका पेपर है, उस पेपर में क्या कखना है? Peast का बॉडर बनाना है, ठीक है? उसके बार बॉडर में आपको scale के help से बॉडर बनाएंगे और उसमें designs बनाएंगे नेक्स आपको topic का नाम top name और इस center में यहाँ पर लिखना है इधर लोगों को date mention कर लिए है जा mention कर लिए date, topic and list वाले पोने में हमें सबसे पहले sr number उसके बाद sr number के बाद name फिर उसके बाद आपको class of section और father name फिल करना है ठीक है उसके बाद हम आते हैं रिवीजर पर हमें रिवीजर क्या करना है स्केचिंग प्रक्टिस करनी है आपके पास मैं आपको टू टॉपिक्स की स्केचिंग प्रक्टिस कराऊंगी आज जल्दी से फटा-फट कॉपी निकालेंगे और उसके बाद स्केचिंग करना में और उसके बार हमें यहां पर इस तरीके से उम्हिंत कंप्रीट करना है है फिर आप इसमें ज़िशतमी डिजैन मतह सकते हो अब चाहparents यहां अब्रेला की इस तरीके से आप। सकेल्द की सेरो ना है कि अब हमारा मेर्लें की स passer चोई है आप भी हम फी कि करेंगे हम हाँ मैंू इस तरीके से रख उप Łंप क मैं हम पर दीलिक्स हो मुझे कर छोग यह इस तरीके से आप एक आप आपक हमीरा को प्रोलिक्टी हो में जोड़ों में अब हम इसमें इन दोरों पिचले स्कें इसात साथ Gew Route नी की प्रक्टिस these ऑब हम एककर को बन conversation एक्शाम में कली सुन है किष्द neighborhood है इधर हमारा अंब्रेला आप लोग देख लीजिए इसको किस तरी के सामने सबसे पहले बुटा यह पुनाया फिर यह चीक है आप लोग आप लोगों को sketching practice अपनी जो मैंने कराई हुए हुए sketching practice करते रहना है और ज्यान से अपनी sketching को करेंगे जैसे पताया जाता है आपको हमेशा पहली लाइन विक्कुल लगाने होती है उसके बाद हमें उसको dark करना होता है और उसके बाद हमें उसको sketch fence से outlining करने होता है ओके आई wish you all the best